मीठे का शौकीन हर कोई होता है कुछ लोग सेहत का ध्यान रखते हुए इसका कम सेवन करते है तो कुछ ज्यादा महमान नवाजी भी तब तक अधूरी समझी जाती है जब तक खानी के बाद कुछ मीठा न परोसा जाए मीठा मुटापा बढ़ाने के साथ साथ डाइबेटीज जैसी कई परिशानियों का कारण बनता है क्या आपने कभी सोचा है कि अगर 30 दिनों तक चीनी न खाय तो क्या होगा इससे सेहत से जुड़े कई सारे फाइदे मिल सकते है आईए जाने एक महिना चीनी चोड़ने या कम करने के लाब चीनी चोड़ने से होगा वजन कम इससे कैलरी कम होनी लगेगी जिससे मुटापा अपने आप घटने लगेगा इसके साथ ही दिल के कार्य प्रक्रिया में भी सुधार होगा दाइबेटीज से बचाओ तीस दिनों के लिए चीनी का सेवन कम करने से डाइबेटीज से भी बचाओ रहता है कभी अगर शुगर क्रेविंग महसूस करे तो इसे शार्थ करनी के लिए ड्राइफरूट्स का सेवन करे जोडों का दर्द जिन लोगों को जोडों के दर्द की शिकायत रहती है उन्हें खानी में मीठा कम खाना चाहिए तीस दिन मीठा छोडने से फरक अपने आप महसूस होनी लगेगा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है मीठे का सेवन कम करनी से इम्यूनिटी बढ़ने लगती है जिससे सर्दी खासी जैसी छोटी मुटी बिमारियों से बच्चाव रहता है पाचन क्रिया द्रुस्त रहती है मीठा छोडने से खाना असानी से पच्चना शुरू हो जाता है इससे पेट और आत को भी कोई नुकसान नहीं पौचता दात और मसूरे स्वस्त रहेंगे ज्यादा मीठा क्याविटी की परिशानी भी बढ़ाता है इससे बचने के लिए 30 दिन मीठे का सेवन करना कम कर दे इससे मसूरे भी स्वस्त रहेंगे अउनिंदरा की चुट्टी हो जाएगी रात को ज्यादा मीठे का सेवन करनी से अउनिंदरा की परिशानी हो जाती है इससे बचने के लिए मीठे का सेवन कम करे अच्छी नेंथ आनी शुरू हो जाएगी 30 दिन मीठा छोडने से आप पास सकते हैं glowing skin मीठे का ज्यादा सेवन स्किन पर भी दिखाई देनी लगता है इससे मुहासे, fine lines, चहरे के pores का open होना, oily skin, सहित कई तरह की परिशानिया आने लगती है इनसे चुटकारा पाने के लिए ज्यादा मीठे का सेवन करना बंद कर दे 30 दिनों में आपके skin natural तरीके से glow करने लगेगी इस वीडियो में हमने आपको 30 दिन चीनी या मीठा चोड़ने के क्या फाइदे होते है वो बताए इतना ही नहीं मीठा कुट करने के और भी कई सारे फाइदे होते है आप भी मीठा चोड़ने का 30 दे चैलेंज लेके देखिए और आपको उनसे क्या फाइदे मिले वो हमें comment section में जरूर बताए ओकी गाइस तो आज के लिए बस इतना ही I hope आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको like, share और subscribe केजिए Thank you